Saba Azad biography in Hindi में आपका हार्दिक स्वागत है। तो आइए जानते हैं कौन है सबा आज़ाद। एक नवंबर उन्नीस सौ नब्बे को जन्मी और दिल्ली में पढ़ी लिखी सबा ने स्कूलिंग खत्म करने के बतौर थिएटर आर्टिस्ट जर्नी शुरू की थी। थिएटर में काम करने और ट्रेनिंग लेने के बाद फिल्मों की तरफ रुख लिया। सबा आज़ाद सबा आज़ाद एक बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं। इन्होंने साल दो हज़ार आठ में फिल्म दिल कबड्डी से डेब्यू किया। इनमें इन्होंने राहुल बोस के साथ काम किया, लेकिन पहचान इन्हें दो हज़ार ग्यारह में आई फिल्म मुझसे फ्रेंडशिप, इनमें इनके अपोजिट सकीब सलीम थे। हालांकि फिल्मों में सबा ने कई शॉर्ट फिल्मों में काम किया था। इनकी जो सब पहली शॉर्ट फिल्म गुरूर, वह इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में फीचर भी हुई। सबा की आखिरी फिल्म थी फील्स लाइक इश्क, जो दो हज़ार इक्कीस में रिलीज हुई थी। सबा ने दो हज़ार दस में खुद की एक थिएटर कंपनी खोली थी, जिसका नाम रखा द सबा को थिएटर के साथ साथ गाने का भी शौक है। इन्होंने अपने फेलो एक्टर्स और नसीरुद्दीन शाह के बेटे इमाद शाह के साथ इलेक्ट्रॉनिक बैंड मैड बॉय की शुरुआत भी की थी। इसके बाद देश भर में परफॉर्म करने के बाद दो हज़ार तेरह में इमाद शाह ने अपने रिलेशन को पब्लिक करते हुए बताया था कि वह और सबा दोनों साथ रहे हैं और एक रिलेशनशिप में हैं। दो हज़ार तेरह में Yash Raj film talent division ने धूम एंथम का Video अपने यूट्यूब चैनल पर रिलीज़ किया था, जिसमें सबा आज़ाद को फीचर किया गया था। उन्होंने उस एंथम को अपनी आवाज़ दी थी। इसके अलावा सबा ने डिटेक्टिव ब्योमकेश बख्शी, शानदार कारवां और मर्द को दर्द नहीं होता जैसी फिल्मों में गाने भी गाए हैं, जो आसानी से म्यूज़िक प्लेटफॉर्म पर भी उपलब्ध। वर्क फ्रंट की बात करें तो वह सोनी लिव पर आने वाली वेब सीरीज़ रॉकेट बॉयज़ में दिखाई दी हैं। इनमें उनके साथ जिम सर्ब और इश्वाक सिंह लीड रोल में होंगे। सबा आज़ाद को लोगों के कई बार ताने सुनने पड़े। पहले तो जब जब छब्बीस मार्च दो हज़ार सत्रह में उन्होंने अपना नाम सबा सुल्तान आज़ाद से सबा सिंह ग्रेवाल बदलने का फैसला किया। इसको लेकर उन्होंने बाकायदा इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया था और ऐसा करने की वजह बताई थी। कहा था कि आज़ाद को अपने नाम से हटाना चाहती, क्योंकि उनको एक सरनेम की वजह से लोगों ने उनके काफ़ी अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया। बाईस जनवरी दो हज़ार बीस को N T C A A protest में सबा आज़ाद नई दिल्ली के शाहीन बाग में पहुंची थी। यहाँ उन्होंने फैज़ अहमद फैज़ का गीत हम देखेंगे गाया था।
इसका Video भी उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पे पोस्ट किया था। इस प्रोटेस्ट में शामिल होने की वजह से लोगों ने उनकी काफ़ी आलोचना की। फिलहाल सबा आज़ाद इस समय सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल हो रही हैं। इनकी खबरें ये है कि hrithik Roshan और सबा आज़ाद एक दूसरे के साथ दिखाई दे रहे हैं। अब फिर से अभिनेत्री एवं संगीतकार सबा आज़ाद एक्टर hrithik Roshan के साथ दिखाई दी हैं। शुक्रवार को दोनों को मुंबई के एक रेस्टोरेंट से बाहर निकलते वक्त स्पॉट किया गया है। hrithik Roshan और सबा आज़ाद का हाथ पकड़ते हुए देखा गया है और इस समय इनके रिलेशनशिप की काफ़ी अफवाहें भी फैल रही हैं।